नमस्कार, घमासान हेल्थ में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं khoya puri. khoya puri बनाने के लिए दो सौ ग्राम खोया मैश करा हुआ, दो कप गेहूं का आटा, एक चौथाई टीस्पून जीरा, दस से बारह सबूत काली मिर्च, दो हरी इलायची, एक चौथाई टीस्पून सौंफ, दो टेबलस्पून शक्कर, पंद्रह पंद्रह बादाम और पिस्ता और तलने के लिए तेल। आइए आज हम आपको बताते हैं कि khoya puri कैसे बनती है। तो khoya puri बनाने के लिए मिक्सर में जीरा, काली मिर्च, इलायची, सौंफ, शक्कर, बादाम और पिस्ता को दरदरा पीस लें। इस मिक्सचर को खोया में डालकर अच्छी तरीके से मिक्स करें। एक अन्य बाउल में गेहूं का आटा, एक टेबलस्पून तेल और आवश्यकता के अनुसार पानी मिलाकर गूंद लें। पाँच मिनट तक ढककर रखें। लोई लेकर एक दो टीस्पून स्टफिंग करके पूड़ी बेलें। गरम तेल में सुनहरा होने तक उसको तलें और इसके बाद गर्मा गर्म पूड़ी सर्व करें।
नमस्कार दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें और साइड में बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, जिससे घमासान से जुड़ी हर ताज़ा अपडेट्स आप तक सबसे पहले पहुंचे।